एक English officer जो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था, वहा कि local language सिखने के लिए उसे एक लड़की दी जाती है, जो उसके साथ intimate होगी और इसे language सिखाएगी, प्रॉलम तब आई, जब उसे उसे प्यार हो गया, हेलो फ्रेंड्स, आज जब आपको दिस स्लीपिंग डिश्नेरी, यह होल्रोड रोमेंटी मुवी एक्स्पेंड करने वाला, अगर आपको वीडो चलगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजएगा, अब बिना किसे दरीगे, एक्स्पेंशन स्टार्ट क करते थे, जब वापस आते, तब उन्हें जब दे दी चाते है, ऐसा है हमारा मेन क्यारेक्टर, जिसके नामें जॉन, इस सर्व करने के लिए सेवाग नाम की कंट्री में आया, यह कंट्री उतनी डेवलब नहीं थी, यहा कि बहुत सारे लोगों को उसकी लाइगविज भी जब पहुचा, तो जिसके लाइग में जाती है, उसे वेलकम करने के लिए आया हुआ था, ज़ॉन को फिर उसके ऑफिसर के बास लेकर आता है, ज़ॉन के ऑफिसर का नाम है हिंड्री, और हिंड्री बहुत सारे सालों से यह रहे रहा है, हिंड्री उसे बुचता है, तुमा ज़ॉन के लोग बहुत यालग है, इन्हें जो के जिन देकर कोई भी फाइदा नहीं है, क्या लोकल लोगों के ट्राइब के हैर से मिलने के लिए फिर उसे लेकर गया, हैंड्री जान से रहता है, कि जो भी कहेंगे, तुमें सब कुछ करना पड़ेगा, वहाँ बहुत जान जान सारा ड्रिंग किया, इसके बाद सलीमा अपने फ्रेंज के साथ नाच रही थी, सब लोग फिर रिक्वेस्ट करते हैं, जान भी उन्हें कुछ परफॉर्म करकर दिखा है, वह बोरिंग सी पोएम सुनाता है, जो लोगों को पसंद ने आए, फिर उसे पिक अप करने के अगले जो आद में आया था, उसे के साथ उसने डांस किया, सब लोग इस वर बहुत अशे है, उस आद मी का नाम में बदंसा है, अगले सुपा जान ने जो भी किया, इसे वह बहुत ही इंबरेस्ट था, आज हैंज जी अपने साथ सलीमा को लेकर आया था, उसे कहता है, कि कि तुमारी वाइफ की तरह सारे काम करेंगे, जॉन को कुछ वे समझ नहीं आता, तो उसे समझाता है, यहां कि लोकल लैंगविज समझना बहुत इंपोर्टन्ट है, और यही सिखने के लिए सलीमा तुमें हेल्प करेंगे, तुमस के साथ इंटिमेट होगे, और यही बेस इस तुमें लैंगविज सीखने का, क्योंकि बहुत सारी सेंचुरी से चलता रहा है, जॉन को इस सब बहुत ही गलत लगता है, तो सलीमा को जानता नहीं, और यह सब नहीं कर सकता, हैंडरी ने कहा हम सलीमा को फोर्स नहीं करें, उसने भी तुमें चुना है, हैंडरी अब जॉन को फोर्स करने लगया था, तो जॉन मान गया, और हो गयता है, कि उसके साथ इंटिमेड नहीं होंगा, हैंडरी इस पर गुसा आगया, और वहां से चला जाता है, जॉन ने जो भी कहा, इस वज़े से सलीमा को भी उस पर गुसा आगया, इनकी एरिया के बॉर्डर में कुछ चाइनीज लोग घुस कर आए थे, और इनकी उनके साथ फाइट हुए, लोकल लोगों ने चाइनीज लोग को तो मार डाला, पर अबॉर्डर थे, तो उन चाइनीज लोग के सर तोड़ कर ले आए जाए, जॉन ही काम बिलंसाय को लेता है, और बिलंसाय ने मंकी की हे हुआ था, उसे कहता हैं कि मेरा नेवी घुए है, यो तुमँहरे साथ इंटिमेट हो सकता है, जॉन सलीमा के साथ इंटिमेट नहीं होता है, शेफी को लग राए था कि गये है, जॉन को इस पर गुस्त आजाता है, उसने कहा कि ये अब नहीं चलेगा, उसने गुस्ते में स सलीमा भी गुर्से में बाहर निकल गे, शेब जॉन को समझाता है, कि अगर सलीमा घर पर चली गे, तो लोग समझेंगे कि वो बहुत ही अगली है, उसका मज़ा गोड़ाएंगे, जॉन भी फिर सलीमा के पीछे बीजे गया, वो गहता है, हमारी कंट्री में ऐसा होता नहीं, मैं इसे किसी के साथ इंटिमेट नहीं हो सकता, उसे सॉरी कहता है, और फिर से लाए में सिगना ट्राइ करना चाहता है, सलीमा भी मान के, नेकसें में हम देखते हैं, जॉन कुछ काम के लिए, हेन्री की घर पर आया हुआ था, यही पर उसके वाइफ एजी से मिलता है, एजी उसे पुछती है, तुमारी स्लीपिंग डिशनरी कैसी है, सलीमा के प्रोफेशन को, स्लीपिंग डिशनरी कहा जाता है, एजी को इसके बारे में पता था, उसे कुछ भी जादा फरग नहीं पड़ता, यहाँ की ट्रेडिशन है, तो उसने उसे एक्सेप्ट कर लिया था, राग में जॉन और सलीमा, एक रूम में अलग-अलग बेड़ परश हो है, सलीमा जॉन से पुछती है, कि अगर तुम किसी और के साथ इंटिमेट नहीं होते है, तो जब तुम्हारी शादी होगे, तो तुम्हें कोई भी एक्स्प्रियंस नहीं होगा, जॉन मज़ाद में गहता है, कि मैं ज़रा कासिस कर लूँगा, जॉन उसे बुछता है, तुमने मुझे चूज क्यों किया, सलिमा गहती है, बाकिस सब लोगों से तुम बहुत अलग हो, अरली दिन फेरिसल लोकल लोगों से मिलने के लिए जॉन गया हुआ था, वह भी भी उसके कोई भी बात मान नहीं रहे, वो कुछ बच्चों को पड़ा रहा था, बालेंस है को इसमें कोई भी पॉइंट नजर नहीं आता, जॉन असे गहता है कि मैंने सुना कि तुम अंडर वाटर बहुत टाइम तक रहे सकते हो, वो उसके चैंपियन हो, बालेंस है कि हाँ, तो जॉन उसके साथ अब कॉम्पिटिशन करना चाहता था, सारे लोग इसके लिए बहुत एक्साइटेड हो गया, यह दुनों पानी में गया है, थोड़े टाइम बात बैलनस है उपर आक है, और जॉन अभी भी पानी के नीचे ही था, वो लास लिबार आया, जो लोरी सलीमा कहा रही थे, जॉन के फादर जब वो छोटा था, तो यही उसे सुनाने करते थे, सलीमा कहती है, मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे, वो जब चार्स साल की थी, तभी उनकी डेट हो गई थी, यही लाइवे सिखते जिखते हैं, उसे हाथ, निक, इन सारी बोडिक ओर्गंस के बारे में सिखा रही थे, एक दुसरे को टच करने लगए है, पर फिर इंटिमेट हो जाते हैं, इसके बाद हे बार बार इंटिमेट होने लगए हैं, एक रात इंटिमेट होने के बास, सलीमा यहां से जा रही थी जॉन गहता है, मेरे बैट बरी सोजा सलीमा उसे गहती है कि हमारे टेडिशन है, दो लोग पास रात तक एक साथ उठें, तो नों की इंगेजमेंट हो जाती है, तो मेरे साथ इंगेजमेंट नहीं चाहती है अगली रात हेंडी में जॉन को अपने करवा बुलाया था, हेंडी के बैटी अपना एजुकेशन कम्प्लिट करके इंग्लेंड से वापस आई थी, यह सब एक साथ डिनर कर रहे थे, हेंडी की बैटी का नाम है सीसिल, सीसिल इंग्लेंड में यह के लोकल लोकों पर रिसरच कर रही थी वह बातों बातों में कहीती है यहाँ पर बहुत ही अज़िब से ट्रेडिशन हुआ करते थे कोई न्यू आफिसर आ है तो लाइवाज सिखने के लिए उसे गलड़ की दी जाती थी सीसिल को पता नहीं था कि आज भी यही ट्रेडिशन चल रही है सीसिल वंडर करते है कि उन दोनों में या कोई भी फिलिंग्स डेवलप होगी हेंडरी को लगता है इस तरीके से कोई भी फिलिंग्स डेवलप होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक ट्रेडिशन है जॉन गहता है कि उन दोनों में फिलिंग्स डेवलोप हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेंडरी को ये बात बहुत ही गलत लगती है जॉन घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता है अरली दिन जॉन और सिसिल एक साथ थे सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो रिसर्च कर रही थी वो इसी रिसर्च के लिए जॉन उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो बे ले रही थी वो सलीमा के सामने आई उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जौन सी गहती है कि इसे मना करो वो जौन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आये एक डेंजरिस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी याच चुल में हो कहा रहा है तो इसकी इन्वेस्टिकेजन करने के लिए जौन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है उसके साथ बोलन साय और सलीमा बेथी जौन इससे पहले एज़ी उसके पास आई वो गहती है मेरे बेटी बहुत ही एजुगेटर है वह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रगोगे है तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जौन को बहुत ही अज़ीब लगा वो कुछ रिस्पोंस दे नहीं रहा था तुम आज़ी कहती है यह जगली से इसके लिए हा कहतो वन्ना तुम्हारे हाथ से उचली चाहेगी जौन ने रात में सलीमा से बात कि उसे बुशता है मुझसे पहले कि मेरे जैसे और ही बाविज़स थे सलीमा कहती कि हा जौन ने जीस तरी के से सिसिल के सामने उसे प्रोटेक्ट नहीं किया इस वज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुस्सा थी उसे गहती है तुम भी बाविज़स की तरह ही हो जौन उसे बुशता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जौन समझ गया कि उस पर वो गुस्सा है अगले दिनिया सब उस बिमारी को इंवस्टिकेशन करने के लिए जगा पर पहुँच आ यहाँ पर और और भी लोगों के बिमार पढ़कर डिद हुई थी जौन कुछ भी समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या है तब एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बलंसाय ने उसे देख लिया था तो जौन को बचा लेता है यह दोनों के उस आदमी का पीछा करते है उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिंग कर रहे थे जौन समझ गया कि इस बिमारी की बीचे यही लोग होंगे वो जब वापस आये तो सलीमा भी बिमार पर शुकी थी जौन ने इसमार सोचाँ तो रियलाईज करता है कि सलीमा ने राइज खाया था जो लोग माइनिंग कर रहे थे उन्होंने आदी बासी लोग को राइज दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी कोई पता नहीं चलेगा यही राज सलीमा ने भी खाया था पर इस लो पॉईजन है तो उसे कुछ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे हैं उनकी डेथ हो जाती है अब यहाँ के जो लोकल लोग थे यह बहुत ही गेंजरस है अगर उनने इसके बारे में पता जलेगा तो सारे तो उसके लिए बहुत ही वरेट था उसके बिना जी नहीं सकता उसे इसा बात कहें देता है उसनों से मैरेज के लिए प्रपोस्ट किया सलीमा गयती है हमें कोई भी अलाउड नहीं करेगा यह बहुत ही हाड होगा जान गयता है कि इसा कुछ भी नहीं है लोग हमें समझ ले इसा बात एजी ने सुने एजी ने उसे खा कि सलीम है तुम्हारी पास थे अब तुम आगे बढ़ो हैंड्रि उसे वाफर देता है कहता है तुम अब फिर से इंग्लैंड जांके वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुम्हें लगा तो फिर से वाबर आ सकते हो पर अगर कि फादर सलीमा को रिक्वेस्ट करते हैं सलीमा मानती नहीं तो उसे केज में डाल दिया गया था जान भागते बागते उसके पास आया सलीमा उसे गहती है मैंने तुमसे कहा था इस सब पॉसिबल नहीं हिंडरी सलीमा और जान को पास चांस देता है अगर वो बानि नहीं तो इन दोनों को जेल में डान दिया जाएगा सलीमा जान के नहीं देखना जाती तो कहती है और मैं इसे कभी भे नहीं मिलोंगी सलीमा ने भी जान को जाने के लिए अभी बीज चुका था जॉन की सेसिल के साथ शादी हो चुकी है इनके वेड़ी नाइट पर सेसिल जॉन से बोश दिया या तुम्हारी कोई स्लिपिंग ब्यूटी थी जॉन उसे सच कहता है और सेसिल को इससे कुछ भी फरगने पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो जॉन ने वेज़े रिसाइट किया कि वो उसी जगा पर जाएगा वहाँ अने वर इनने विलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को विलकम करते हैं राट में इने मुवी दिखा जाती है पर इन सब लोगों में जॉन सिर्फ सलीमा को जून रहा था ये बात सिसल ने नोटिस किया और जॉन के साथ रात में इंटिमेट होना चाहती थी पर इस थौट को शेक नहीं कर पाती उससे कहती है मुझे तुमारे और सलीमा के बारे में सब कुछ पता है उसके अब शादी हो चुकी है उस एक बेटा है वागनी लाइफ में खुश है सिसल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहे जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है और ये दिन जॉन अपने ओल्ड गर को देखने के ले गया वहाँ पर एक और ओफिसर है उसकी और कोई स्लीपिंग डिशनरी इस ओफिसर का नाम था नेविल जॉन ने नोटिस किया कि नेविल ने अपने स्लीपिंग डिशनरी को बहुत मारा है जॉन को इस बात पर बहुत गुशा है उसे नेविल को दमकी दी कि अगर तुमने फेस से उसके साथ ऐसा किया उसे मारा तो राद में तुम्हारा प्राइवेट पर्ड काट देगी सिसिल और जॉन जब से या है तो एजी उनका उब्जरवेशन कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन के वीच में उनकी रिलेशन्शिक उतनी अच्छी नहीं यह सब वो जब बात कर रही थी तब ही जॉन ने यह सब सुन लिया वो अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के पास था तो उसने सलीमा उसके बेटी को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका बेटा है उसे बहुत ही शौब लगा अब वो सलीमा से मिलना चाता था अपने शेव से बात करता क्या हमारी मीटिंग अरेंज करवा शेव ने औरेड़ी सलीमा से बात के थी और सलीमा जॉन से कुछ भी बात नहीं करना चाहती है एज जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवा जाता है जॉन सलीमा से गहता है क्यों मेरा बेटा है मुझे उसे मिलना चाहिए सलीमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो हमें मार डालेंगे जॉन कहता है कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटी से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे एक लोरी अपने बेटी को उसे सुनाए अगली दिन अपने बेटी के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जॉन को कंफरंट किया तो उसे सब को समझ में आ गया एज़ी कहती है मेरे हस्बन हेंडरी की भी एक स्लिबिंग डिशनोरी थी मैं डरती थी कि उसके पास फेसे वापर चला जाएगा इसी वज़े से उसकी साथ ही मैं 30 साल रही यही जीज में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दूंगी उसे सलीमा के साथ कुछ भी रिलिशनशिप नहीं रखने के लिए वान करती है जॉन इस बात को सिरिसली लेता नहीं वो अब सलीमा और अपने बेटी के साथ टाइम स्पेंट करने लग गया था यह बात जब बोलन साय को बता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक राद उसे मारने के लिए उसके गर बर फोश गया जॉन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब यह इसे गर बहुत ही सिरियस है हेन्री कहता है अब हमें बोलन साय को मानना पड़ेगा सलीमा तुमारी पास थी तो तुम उसे जाने देना चाहिए था जॉन कहता है अब हमेरी ऐसे और को डॉटर होती है तो क्या तुम उसे जाने देते हैं हेन्री ने कहा यहि सही होता यह बोलती हुए उस सलीमा को देख रहा था इसका मतलब है सलीमा हेन्री की बेटी है हेन्री अपनी वाइफ की वजए से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेकसिन में बोलंसाय को पकड़ कर ले आ जाता है हेंडरी की कहने पर हेंडरी की फोस में जॉन को बोलंसाय को डेट की सजा दिनी पड़ी औरली दिन बोलंसाय को हैंग करने वाले थे पर बोलन साय नहीं, एक बोई जॉन की जान बचाई थी, रात में जाख कर उसे छुड़ा रहता है, कहता है, कहां से दूर भाग जाओ, रात में सलीमा भी उसे मिलने के लाई, जॉन कहता है, अगर हमें एक साथ रहना है, तो यहां से में भाग जाना पड़ेगा, उन्होंने भागने के लिए एक डेट डिसाइड की, हेंडरी जॉन पर इस बात से बहुत गुस्सा था, जॉन को सबख सिखाने के लिए एजी, सलीमा को नेवीली के पास जाने के लिए कहते है, एज उसके स्लीपिंग डिशनरे, उसे ब्लैग मेल कर रही थी, कि अगर सलीमा ने इसा न सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया, सलीमा ने नेवील को बहुत मारा, फाइनली वहाँ की शेफ की मदद से वो नेवील को मार डालती है, अगर वो ऐसा नहीं करती, तो नेवील उसे बहुत मारता, और कभी भी जाने नहीं देता, इसे के पैरलल में, जॉन अब एक लेटर लिख रहा था, सिसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं जा सकता, पर इस सब बात सिसिल को पता चल गए, यह लेटर ओपर थी है, उससे बात करती है, उसने कहा, यह मेरी मदर डरती थी, इसी वज़े से हमेशा मेरे फादर के साथ रहे, वो दोनों कभे भी पूरी तरेकी से कुछ नहीं रहे पाई मैं देख सकती हूँ कि मैं तुम्हारी फर्स च्वाइस नहीं तो मुझे अभी वे उतनी प्रायोरिटी नहीं देते हूँ सलीमा हमेशा के लिए तुम्हारी फर्स लव है तो मैं उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती जो पूरी तरी किसम उससे प्याद नहीं करता सीजिल होफ़ूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएगा वो जॉन को जाने देती है गर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े सून लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जॉन नहीं आया वो बहुत ही हार्ट ब्रोकन हो गई है जॉन उनकी जगह पर लेट पहुचता है पर सलीमा को ढूण नहीं बाता है जॉन का शेफ रेंड जॉन के लिए सलीमा पर नज़र रख रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके मर्डर के लिए हेंडरी सलीमा को ढून रहा था वो उसे ढून तो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने सलीमा को दे दी उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीवा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेज़ा से पता था कि हेंडरी उसके फादर है हेंडरी जब घर पर आये तो एजी उसमें बहुत ही गुसा थी कहती है अब तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेंडरी गहता है मैं मेरी बेटियो के लिए हमेज़ा सही बाचाता हूँ वो इस सारे बात को दबा देगा यहां बदा जलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब एजी बहुत ही बुसा थी तो उसने जाकर नेविल को औरडर दी कि जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जॉन ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एक दुसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तब ही नेविल उनके पास आगया उसके पास गन थी उसने जाओन को हटकडिया पहना दी वो सलीमा के साथ जबर रस्ती करने ला दिया तब ही अचलाँ से कुछ आदिवा से लोग वहाँ बर पहुँच गए यह वही लोग हैं जिनको मरने से जाओन ने बचाया था उन्हें नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जॉन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं जाओ पाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जॉन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ मज़े किसी भी चीज़ की जरुवात नहीं यह तो नों एक साथ बहुत ही खुश थे इसी मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेशन अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहे तो तो प्लीज इसे चानल को सब्सक्राब करें दीजेए और बिल मुट पीछन आइकन नाम में मुट फुलिएगा हम वीज मिलेंगे और एक निमों के साथ तब तक लिए थांक्यू और आप अपने आपका खेल रखिया